दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आपका Kotak Mahindra Bank में अकाउंट है और आप अपना CRN number भूल गए हैं या फिर आपको अपना CRN number नहीं पता है तो आप अपना CRN number कैसे पता कर सकते हैं। CRN number होता है customer relationship number. इसे दूसरे बैंकों में CIF number से भी जानते हैं। CIF होता है कस्टमर आइडेंटिफिकेशन नंबर। दोनों का वर्क सेम होता है। दोनों का काम होता है कि कस्टमर के अकाउंट को आइडेंटिफाई करना, यानी ये एक प्रकार का आइडेंटिफिकेशन नंबर होता है। ये हमें तब ज़रूरत पड़ता है जब हमें नेट बैंकिंग या फिर मोबाइल बैंकिंग एक्टिवेट करना होता है, तब हमें CRN number का जरूरत पड़ता है। बिना CRN number के आप अपना Kotak Mahindra Bank का मोबाइल बैंकिंग एक्टिवेट नहीं कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट डिटेल देने वाला हूं कि Kotak Mahindra Bank का CRN number आप कैसे पता कर सकते हैं। आपको ब्रांच जाने का जरूरत नहीं पड़ेगा, आप घर बैठे अपने मोबाइल से CRN number पता कर सकते हैं। सो गाइस, मैं हूं नीलेश और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सुपर टेक्नोलॉजी में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था आप Kotak Mahindra Bank में एक ऑनलाइन जीरो बैलेंस का सेविंग अकाउंट कैसे ओपन कर सकते हैं, जिसमें आपको ब्रांच जाने का जरूरत नहीं पड़ेगा। आप घर बैठे अपने मोबाइल से अकाउंट ओपन कर सकते हैं और आपको अकाउंट नंबर वगैरह मिल जाएगा। अगर दोस्तों आप Kotak Mahindra Bank में इंटरनेट बैंकिंग या फिर मोबाइल बैंकिंग एक्टिवेट करना चाहते हैं तब आपको CRN number का जरूरत पड़ता है। अगर आपके पास CRN number नहीं रहेगा तो आप अपना इंटरनेट बैंकिंग या फिर मोबाइल बैंकिंग लॉगिन या फिर एक्टिवेट नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको दिखा दे रहा हूँ कि अगर आप इंटरनेट बैंकिंग लॉगिन करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको CRN number का जरूरत पड़ेगा। kotakbank.com पर आएंगे। अगर दोस्तों आप kotak.com पर आते हैं तो Kotak Mahindra Bank की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आएगा। यहाँ पर आपको एक लॉगिन करने का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नया पेज खुलकर आ जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं कि आपसे CRN number पूछा जा रहा है, यानी customer ID। CRN number, CIF number, customer ID तीनों एक ही चीज़ होता है, लेकिन Kotak Mahindra Bank में इसको CRN number के नाम से जानते हैं। तो दोस्तों CRN number को पता करने के लिए आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से आपको एक SMS करना होता है। अब यहाँ पर दोस्तों हम आ गए हैं अपने मैसेज बॉक्स में। यहाँ पर हमें एक मैसेज टाइप करके सेंड करना होगा। यहाँ पर प्लस आइकन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको टेक्स्ट मैसेज में लिखना है, कैपिटल लेटर में CRN लिखना होता है और इसे सेंड करना होता है 5676। इसे हम सेंड करेंगे 5676788। इस नंबर पर आपको सेंड करना होता है रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से। यहाँ पर हम सिम सेलेक्ट कर लेंगे और इसे हम सेंड कर देते हैं। जैसे दोस्तों हम इस मैसेज को सेंड करते हैं तुरंत ही हमारे मोबाइल नंबर पर एक मैसेज आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमें हमारा CRN number यानी कस्टमर ID बता दी गई है, हमारा नाम लिखा हुआ है। अगर आप मोबाइल बैंकिंग एक्टिवेट करना चाहते हैं तो अब आप मोबाइल बैंकिंग एक्टिवेट कर सकते हैं इस CRN number के थ्रू। तो इस तरीके से दोस्तों आप Kotak Mahindra Bank में अगर आपको अपना CRN number नहीं पता है तो आप अपना CRN number एक मैसेज टाइप करके भेज सकते हैं और आप अपना CRN number पता कर सकते हैं। I hope दोस्तों कि आपको वीडियो पसंद आया होगा और काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करिए। मन में कोई डाउट या प्रॉब्लम है तो नीचे आप कमेंट्स कर सकते हैं और मुझे Instagram पर फॉलो करके वहाँ भी मैसेज कर सकते हैं nilesh094, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। और मैं आप लोगों के लिए इस तरह नॉलेजेबल एंड यूजफुल वीडियो लाता रहता हूँ। Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर।